अगर आप अपने बच्चों के लिए बड़े सपने देख रहे हो, उनके उज्जवल भविष्य की कामना कर रहे हो, तो उन्हें सही परवरिश की ज़रूरत है, जैसे swami vivekananda की उनके माता पिता ने की। ये किस्सा सुनो तो जान जाओगे। swami vivekananda, नरेंद्र, एक दिन उनके घर उनके पापा के एक दोस्त आए। उन्होंने नरेंद्र से पूछा, बेटा आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो? नरेंद्र ने तुरंत जवाब दे दिया, मैं बड़ा होकर कोचमैन बनना चाहता हूँ। कोचमैन मतलब टांगे वाला, टांगा चलाने वाला जो होता है ना, उसे कोचमैन बोलते हैं। तब टांगे में दो दो चार चार घोड़े एक साथ लगाए जाते थे और कोचमैन जिस तरीके से उन्हें कंट्रोल करते थे ना, वो नरेंद्र को बहुत दिलचस्प लगता था। इसीलिए नरेंद्र भी कोचमैन बनना चाहते थे। पर उनकी इस बात से पापा के दोस्त एकदम चौंक गए। घर में इतनी सारी इस्टेट है, इतने सालों से वकीली चल रही है, इतनी जायदाद होने के बावजूद बेटा कोचमैन बनना चाह रहा है। उन्होंने नरेंद्र के पापा से कहा, देखो विश्वनाथ बाबू, आपका बेटा कोचमैन बनना चाह रहा है। विश्वनाथ बाबू ने नरेंद्र की तरफ मुस्कुराते हुए देखा और कहा, हाँ बेटा ज़रूर, आप कोचमैन बनना चाहते हो तो कोचमैन बनो। उन्होंने दीवार की तरफ इशारा किया। वहाँ पर एक कैलेंडर था। कैलेंडर में भगवान श्री कृष्ण रथ पर थे, हाथों में लगाम थी, पीछे अर्जुन निस्तब्ध बैठे हुए थे। तो विश्वनाथ बाबू ने नरेंद्र से कहा, आप कोचमैन बनना चाहते हो तो ज़रूर कोचमैन ही बनना, पर भगवान श्री कृष्ण जैसा। युगों युगों से भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के रथ का सारथ्य कर रहे हैं, तो वो काम कम दर्जे का कैसे हो सकता है? तो बचपन से ही नरेंद्र को ये सीख मिली कि कोई भी काम कम दर्जे का हो ही नहीं सकता। तो देखा, विश्वनाथ बाबू ने कोचमैन के काम को कम दर्जे का नहीं बताया। नरेंद्र के मन में ये विचार थोड़ा सा भी नहीं आने दिया कि कोई भी काम नीचे दर्जे का या कम दर्जे का हो सकता है। आप बच्चों को बोलते हो, सुनाते हो, ये करो वो ना करो, बच्चे नहीं सुनेंगे। बच्चे किसी का नहीं सुनते, बच्चे बस देखते हैं। बच्चे आपका सुनकर नहीं, आपका देखकर सीखते हैं। तो अगर आप बच्चों का भवितव्य उज्जवल बनाना चाहते हो तो आपके बिहेवियर से आप बच्चों को सिखाओ। Let not come any negative thought in mind of your pupil. यही है सही परवरिश। बच्चों के मन में कोई भी निगेटिव चीज़ आने ही ना दे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में हमें ज़रूर बताना। अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और, और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी करना।